जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, आखिरकार समायोजन पर रोक लग ही गई। कोर्ट ने बेसिक शिक्षा सचिव से हलफनामा मांगा। कोर्ट ने कहा, जल्दीबाजी में की जा रही कार्रवाई। आइए पूरे डिटेल को समझें कि आखिर क्या मैटर था, किसने कोर्ट में क्या क्या कहा। तो यहाँ आप देख सकते हैं प्रयागराज संवाददाता के जरिए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने परिषदीय विद्यालयों में अध्यापकों के समायोजन और sthantaran की प्रक्रिया पर रोक लगा दी है। कोर्ट ने इस मामले में बेसिक शिक्षा सचिव प्रयागराज को व्यक्तिगत हलफनामा दाखिल कर बताने के लिए कहा है कि पूरी कार्रवाई इतनी जल्दीबाजी में क्यों की जा रही है। निर्जा और 50 अन्य अध्यापकों की याचिका पर सुनवाई करते हुए यह आदेश जो है न्यायमूर्ति एस सिंह और न्यायमूर्ति डी रमेश की खंडपीठ ने दिया है। याचीगण का पक्ष रख रहे अधिवक्ता नवीन कुमार शर्मा ने कोर्ट में कोर्ट को बताया कि बेसिक शिक्षा विभाग में अध्यापक अनुपात के आधार पर शिक्षकों के जिले के भीतर ही समायोजन की प्रक्रिया चल रही है। कोर्ट को बताया गया कि सबसे पहले 30 जून 2024 की स्थिति के अनुसार विद्यालयों में छात्र अध्यापक अनुपात तय किया जाएगा। उसके लिए वास्तविक प्रयास किए जाएंगे तथा इसके आधार पर यह तय होगा कि किस किस विद्यालय में अध्यापकों की संख्या छात्रों के अनुपात में अधिक है और कहाँ कम है। इसके बाद उन शिक्षकों की पहचान की जाएगी जिनको समायोजित किया जाना है। यह जिले में उनकी वरिष्ठता के आधार पर तय होगा। याचियों के अधिवक्ता ने बेसिक शिक्षा सचिव को 31 जुलाई 2024 के पत्र का हवाला देकर कहा कि सारी प्रक्रिया छः सप्ताह में पूरी करने का निर्णय लिया गया है, जिससे पता चलता है कि विद्यालयों में पदों की संख्या तय करने और समायोजित किए जाने वाले अध्यापकों की पहचान के लिए बहुत कम समय दिया गया है। परिषद के अधिवक्ताओं ने कोर्ट से इस मामले में लिखित जानकारी उपलब्ध कराने के लिए समय की मांग की। अब देखिए यहाँ जो है शिक्षकों की बिगड़ी गणित, तो किस आधार पर ये गणित बिगड़ी है, आइए इसको भी समझे। परिषदीय स्कूलों में जिले के अंदर तबादले और समायोजन ने शिक्षकों की गणित बिगाड़ दी है। शिक्षकों का कहना है कि प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में सम्मिलन होने पर सम्मिलन यानी कि जो कंपोजिट विद्यालय हैं में <clears throat> प्राथमिक के प्रधानाध्यापक को सरप्लस होने के कारण उसी विद्यालय में उच्च प्राथमिक में सहायक अध्यापक के पद पर समायोजित कर दिया गया। दूसरी तरफ तमाम अन्य प्राथमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापकों की आवश्यकता है। तो देखिए प्रमोशन भी नहीं हो रहा है और ये तब तक पॉसिबल नहीं है जब तक कि बेसिक शिक्षा नियमावली में संशोधन ना हो जाए। यहाँ पर प्रमोशन को लेकर टेट और नॉन टेट का भी मैटर फंसा हुआ है, कोर्ट का आदेश है और साथ में एनसीटीई का भी आदेश है कि बिना टेट के ना किया जाए। लेकिन जो पुराने बैच के हैं, जब टेट लागू नहीं था तो उसके पहले के लोग क्या करेंगे, उनका किस आधार पर होगा, सरकार या तो उनसे उनको समय दे तैयारी करने की, बोले कि आप टेट पास कर लीजिए। तो काफ़ी इसमें अड़चन और पेच भी है प्रमोशन में। तो नई देखिए समायोजन नीति में उच्च प्राथमिक विद्यालयों में उनतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस गणित विज्ञान शिक्षकों का भी गणित बिगाड़ दिया है। प्राथमिक के प्रधानाध्यापकों की कंपोजिट विद्यालय में सहायक अध्यापक बना देने से जिन उच्च प्राथमिक विद्यालय में कंपोजिट होने के बाद छात्र संख्या सौ से कम है, वहाँ ना तो प्राथमिक के प्रधान अध्यापक न ही उच्च प्राथमिक के प्रधानाध्यापक के पद सृजित हैं। इन स्कूलों में भाषा अध्यापक, गणित, विज्ञान और सामाजिक विषय के एक एक पद सृजित है। विसंगति यह हो रही है कि प्राथमिक के प्रधानाध्यापक को उच्च प्राथमिक में मनमाने ढंग से समायोजित करने से छात्र संख्या के आधार पर उनतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस में दो हज़ार पंद्रह से नियुक्त अध्यापक सरप्लस हो रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए अगली सुनवाई जो है आठ अगस्त को होनी है। कोर्ट ने कहा है कि प्रथम दृष्टया सारी कार्रवाई बहुत जल्दबाजी में की जा रही है। इस मामले में मात्र लिखित जानकारी देना पर्याप्त नहीं है। कोर्ट ने बेसिक शिक्षा सचिव प्रयागराज को व्यक्तिगत हलफनामा दाखिल करने के लिए कहा है। साथ ही साथ अगली सुनवाई तक किसी अध्यापक के स्थानांतरण पर रोक लगा दी है। अगली सुनवाई अब आठ अगस्त को होगी। तो यानी कि देखिए अब सुनवाई चलते रहेगी और समस्याएं जस की तस तब तब तक बनी रहेगी जब तक कि बेसिक शिक्षा नियमावली में कुछ अलग से संशोधन नहीं हो जाता, कुछ नियम नहीं बना लिए जाते हैं और काफ़ी तरह के अपवाद हैं, दिक्कतें हैं, परेशानियां हैं शिक्षकों की भी और समायोजन प्रक्रिया भी काफ़ी स्कूलों में शिक्षकों की कमी भी है। तो सरकार का या विभाग का ये कहना है हम समायोजित कर देंगे तो वहाँ पर स्थिति सामान्य हो जाएगी। तो अब देखिए आगे क्या होता है। शिक्षक कोर्ट में जाके समायोजन पे तो रोक लगा दी है यहाँ, लेकिन विभाग समायोजन जल्द से जल्द करना भी चाह रहा है। धन्यवाद, thank you.